बोलो सियावर रामचंद्र भगवान की जय हो, पवन पुत्र हनुमान की जय हो, जय हो तैतीस करोड़ देवी देवताओं की। हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? होपफुली आप सभी आ, स्वस्थ और मस्त होंगे अपने अपने घरों में और सभी को दशहरे की हार्दिक शुभकामनाएं। और दशहरा जो है किस बात का प्रतीक है ये सभी आप सभी जानते ही हो। तो दशहरे की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं वंस अगेन। और यहाँ स्वामी जी नाश्ता देने जा रहे हैं, तो वो ऊपर चढ़ते चढ़ते इतने थक जाते हैं सुबह से, क्योंकि छः सात चक्कर ऊपर के करते हैं वो सुबह सुबह, तो वो थक जाते हैं। तो देखिए कैसे कैसे चल रहे हैं। यहाँ स्वामी जी मेरे लिए मिर्ची बड़ा लाए थे, तो मैं चाय बना के मिर्ची बड़ा खाऊंगी। और पापा जी को ये नाश्ता दे दिया था मैंने। जलेबी लाए थे स्वामी जी, तो स्वामी जी ने भी जलेबी खा ली थी और पापा जी के लिए भी जलेबी दे दी थी। और पूछ के गए थे पापा जी को कचौरी समोसा खाएंगे क्या, तो उन्होंने मना कर दिया था कि मैं कचौरी समोसा नहीं खाऊंगा। और यहाँ पर देखिए कैसी भूतनी जैसी हो रही हूँ ना मैं। <laughs> एक क्लिप शूट की है मैंने। और यहाँ पर पापा जी जो है आज हॉस्पिटल जा रहे हैं, तो स्वामी जी लेके जा रहे हैं। तो ये देखिए पापा जी धीरे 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 उतर रहे हैं, तो वही क्लिप मैंने शेयर करी है। नाश्ता करा दिया था उनको भरपेट, और पूछा था मैंने जूस बना दूँ क्या, आ, तो उन्होंने मना कर दिया। मैंने कहा दही की लस्सी बना दूँ, तो उन्होंने वो भी मना कर दिया कि दही की लस्सी है, नींबू की शिकंजी है, मरिंडा है, थम्स अप, कोको कोला वगैरह मैं ये दे सकती थी, क्योंकि पपीते का जूस मैं नहीं बना सकती थी, क्योंकि पपीते का जूस बनाने के लिए जो जार है ना वो फंसा हुआ है मिक्सी के अंदर, तो वो निकलवाएंगे स्वामी जी तभी पपीते का जूस दे पाऊंगी। तो स्वामी जी को टाइम नहीं मिलता है, सुबह जाते हैं, रात को आते हैं, नौ साढ़े नौ बज जाती है, खाना वाना खाते हैं करते हैं, फिर छत पे जाते हैं, पापा जी को संभालने जाते हैं, फिर पापा जी को दवाई देने जाते हैं, रात में फिर से पापा जी को चेक करने जाते हैं एक बार कि पापा जी को नींद आई कि नहीं आई, तो रात वाली गोली देने जाते हैं उनको। और उनको दो तीन बार दुकान से आने के बाद संभालते हैं और सुबह पाँच छः बार छत पर ही वो संभालते हैं और वहीं बैठे रहते हैं, वो पेपर भी पढ़ते हैं और वहीं बातें भी करते हैं उनसे। तो ऐसे करके उनका टाइम छत पर ही गुजरता है अभी स्वामी जी का। और अच्छा है पापा जी को संभाल लें तो वो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि मैं घर के काम झाड़ू पोछा बर्तन और कपड़े तो अभी नहीं धो रही खैर, और खाना वाना बनाती हूँ, करती हूँ, तो इसमें मैं थक जाती हूँ, क्योंकि आप सभी को पता है मुझे डायबिटीज़ है, थायराइड है, बीपी है, हर दो साल में मुझे पथरी हो जाता है। लेकिन पथरी की समस्या तो ऐसी नहीं है कि रोज़ रोज़ उठे, वो तो कभी कभी दर्द उठता है, उसका दो तीन बार मुझे हो चुकी है, लेकिन दवाई लेने से निकल जाती है। और मेरे कंधे में भी चणक है, जो बोलते हैं ना कंधे में नसों का गुच्छा बना हुआ है, तो पूरा कंधा आधा शरीर मेरा दुखता है बहुत ज़्यादा। और डायबिटीज़ के कारण मेरे को थकान बनी रहती है और अभी मेरे डाढ़ में भी प्रॉब्लम हो रही है, तो फिर से डॉक्टर के जाएंगे, डाढ़ वाले डॉक्टर के, क्योंकि डाढ़ का जो है रूट कैनाल मेरा होगा फिर से, तो वही है। तो स्वामी जी संभाल लेते हैं और बेटा चला जाता है दो तीन बार, एक बार सुबह चला जाता है, एक बार दिन में चला जाता है। और पापा के आने से पहले शाम को भी मैं पानी वानी की बोतल वगैरह देने के लिए भेज देती हूँ, तो वो देख के आ जाता है पापा जी को। और क्या कहना, मैं जाती ही हूँ, पर मैं अभी कम ही चक्कर लगा रही हूँ दो दिन से, क्योंकि मुझे थकान हो रही है पता नहीं क्यों, और तबीयत भी मेरी ख़राब हो रही, बुखार आ गया था मुझे इस वजह से। तो स्वामी जी ने जो है पापा जी को दिन भर संभाला, तो thank you so much पतिदेव, क्योंकि एक बहू का भी फ़र्ज होता है सास ससुर की सेवा करना और उनको संभालना। लेकिन दो दिन से जो है मैं छत पे ही नहीं गई हूँ, पापा जी को बेटे ने और स्वामी जी ने ही संभाला है। तो अब जो है ठीक है मेरी तबीयत, लेकिन डॉक्टर के जाना है रूट कैनाल करवाने डाढ़ का। और यहाँ पर आपने देखा था कि डोगी जा रहे थे, उसके पीछे पीछे बच्चे जा रहे थे, तो वो जब दिखते हैं ना तब मैं चपाती <laughs> डाल देती हूँ, लेकिन उस टाइम क्या है कैमरा ऑन नहीं कर पाती हूँ, क्योंकि वो भाग जाते हैं इतनी देर में। <laughs> और यहाँ पापा जी बैठ रहे हैं, तो स्वामी जी गाड़ी साफ़ कर रहे हैं, क्योंकि गाड़ी खड़ी रहती है घर पर। और अभी इसके ऊपर जो वो त्रिपाल जो कवर होता है ना, वो भी नहीं ढक रखा था स्वामी जी ने, इस वजह से गंदी हो गई। सर्विस तो अभी कराई थी थोड़े दिन पहले, लेकिन गंदी तो हो ही जाती है, मिट्टी उड़ती है, डस्ट। और हम लोग जो है वो आ, सफाई करने वाला नहीं रखते हैं, स्वामी जी सेल्फ अपने आप ही सफाई करते हैं। भाई अपने काम करने में क्या ही की शर्म है ना। तो स्वामी जी शुरू से बहुत मेहनती है और अपना काम खुद करते हैं। और उनको जो है वो गाड़ी साफ़ करने वाला लगाया था पहले एक बार, लेकिन उनको उनका पसंद नहीं आता है, वो अंदर से बाहर से सफाई अच्छे से नहीं करता इस वजह से। यहाँ पर पापा जी और स्वामी जी चले गए हैं दोनों नाश्ता करके, और मैं फिर उनके जाने के बाद चाय पी रही हूँ। और एक मिर्ची बड़ा लाए थे स्वामी जी, तो वही जो है खा रही हूँ, क्योंकि वो वहाँ पर गुलाब जामुन का डिब्बा लेने गए थे और तो मेरे लिए मिर्ची बड़ा ले आए थे। और यहाँ चिड़ियों के ये सब मैं रख रही हूँ, तो चावल है और रोटी क्रश कर दी है मैंने, और हलवा रख दिया है, नमकीन रख दी है, और चूरमा था मेरे पास तो वो रख दिया है ये देखिए, और बाटी रख दी है। तो यही जो है आज का पक्षियों का खाना है। तो चलिए चलते हैं। और अभी मैं एडिट कर रही हूँ, बहुत सारे पक्षी बोल रहे हैं बालकनी में, मैंने वीडियो भी डाल रही, शॉर्ट वीडियो भी कई डाले हैं मैंने। छः छः सात सात आठ आठ पक्षी जो है जोड़े में आते हैं सारे और खाना खाते हैं। कई पक्षी तो बच्चों को लेकर आते हैं अपने, तो जो है छोटे छोटे बच्चों के मुंह में वो देते हैं ना, तब मुझे पता चल जाता है कि ये बच्चे हैं, होते तो बराबर के ही हैं वो। और यहाँ इस तरीके की झोंपड़ी वगैरह लगा रखी है मैंने, और लगाऊंगी अभी कलर का काम हो रहा है ना, कलर का काम ख़त्म होने के बाद प्रॉपर तरीके से सारी झोपड़ियाँ वगैरह पूरे घर में लगाऊंगी मैं। कोई कुछ भी कहे मुझे कोई मतलब नहीं है, मेरा जो मेन मकसद है मैं वही करूँगी। जो पक्षियों की जो है प्रजाति जो है लुप्त होती जा रही है, गोरैया पक्षी सब लुप्त हो रहे हैं, तो मुझे ये सब करना अच्छा लगता है। मैं सोशल वर्क भी करती थी, आपको पता है, लेकिन आ, मेरे से क्या है अकेले बाहर नहीं जाया जाता इस वजह से, और स्वामी जी को टाइम नहीं मिलता तो मैं बाहर जा नहीं पाती हूँ। और यहाँ पर मैं भिंडी बना रही हूँ, तो ये अमचूर पाउडर डाला है। तो भिंडी कई तरीके से मैंने कई बार शेयर कर दी है मेरे चैनल पे। आपको पार्लर से रिलेटेड व्लॉग और पुराने व्लॉग और आ, कई तरह की रेसिपी, कई तरह की मतलब सब्जियाँ और मिठाइयाँ आपको सब तरह की मिलेगी। मैंने हर तरह की मिठाई डाल रखी है, घेवर, गुलाब जामुन, हर चीज़, और मठरी वगैरह जो अभी दीपावली पे बनाते हैं वो वो सब चीज़ मैंने डाल रखी है। तो आप एक बार विजिट कीजिएगा। और ये आज का हमारा खाना है, भिंडी है, नमकीन अचार पापड़ वगैरह तो होता ही है, फली की सब्जी है, प्याज काट दूंगी, गुलाब जामुन और जलेबी है। ये जलेबी मंदिर में रखी थी ना भगवान जी के, वही है। तो ये देखिए, तो ये आज का हमारा खाना है। तो इस तरीके से रख के मैं एक वीडियो शूट कर लेती हूँ तो पता रहता है। और ये दो तरह की, आ, मेरे पास वैसे अभी छः तरह की नमकीन है, आ, मोटी वाली है और वो सादड़ी में जो मिलती थी वैसी है, और भाई लाया था वो नमकीन है, स्वामी जी मोटी नमकीन खाते हैं वो है, गांठिए भी हैं, और पापा जी जो खाते हैं वो वाली नमकीन भी है। तो मेरे पास अभी आठ दस तरह की नमकीन है, आलू वाली नमकीन भी है, आलू की भुजिया टन टनाटन जो बेटा खाता है। तो आठ दस तरह की नमकीन मेरे पास अभी है, क्योंकि हम लोग नमकीन बहुत ज़्यादा खाते हैं चाय के साथ और ऐसे भी रोटी के साथ, तो इस वजह से। और ये स्वामी जी की फेवरेट नमकीन है। तो चलिए चलते हैं और खाना परोसते हैं अब आगे प्रोसेस पे। ये मैं आ, लंबा इसलिए हो गया क्योंकि क्या है ये अभी टाइम नहीं मिल रहा मुझे कट what करने का, जैसा वीडियो है आपके सामने है गाइज। और यहाँ मैंने लौकी उबाल के चलने पे निकाल रखी है रायता बनाने के लिए। और ये फिर स्वामी जी का फ़ोन आ गया था कि मेरा तो टिफ़िन पैक कर दे, मैं बिज़ी हूँ आज। तो फिर मैंने ये यहाँ पर उनका टिफ़िन पैक कर रही हूँ। दही रख दिया है, उनकी नमकीन रख दी है, भिंडी की सब्जी रख दी है और छाछ रख दी है और फली की सब्जी रख दी है। तो ये रख दिया है। अब गुड़ भी रखूँगी, अब अब सीजन जो है गुड़ का आ गया है। और अभी काम करने वाले कोई भी नहीं है, सब छुट्टी पे गए हुए हैं। तो स्वामी जी अब अधिकतर टिफ़िन ही ले जाएंगे, और जब काम करने वाले होते हैं घर पे तो फिर वो टिफ़िन नहीं ले जाते हैं, वो फिर जो है घर पर ही खा लेते हैं उनको जब संभालते हैं। और यहाँ पर स्वामी जी आ चुके हैं, ये देखिए आ गए हैं। वहाँ जहाँ डॉक्टर के गए थे वहाँ से लेकर आए हैं। शायद मैं क्लिप भूल गई हूँ, स्वामी जी वीडियो बनाकर लाए थे मेरे लिए, शायद आगे आ जाए, ये क्लिप पहले जुड़ गई है घर पर आने की, तो सॉरी गाइस, ऐसा मेरे साथ कई बार हो रहा है और रोज़ हो रहा है आजकल तो, क्योंकि एडिटिंग का टाइम नहीं मिल रहा है, काम वाम करना है और साड़ी के वीडियो बनाने हैं मुझे प्रॉपर तरीके से सारी साड़ी। यहाँ स्वामी जी फ़ोटो खींच रहे हैं, देखिए पापा जी की, ये देखिए, देखिए गाइस। और ये है स्वामी जी जो क्लिप लेकर आए मेरे लिए, ये हॉस्पिटल है बहुत बड़ा, और अभी स्वामी जी के पास साठ पैंसठ हज़ार का मोबाइल है, अभी नया ही लिया है उन्होंने, वो लिए हुए तो काफ़ी टाइम हो गया लेकिन नया ही लिया है। तो इस तरीके का साइड में एक वीडियो भी चलता रहता है उनके मोबाइल में, और मैं भी लूँगी फिर इस तरीके का, ताकि ऐसे जो ब्लॉगर होते हैं वीडियो बनाते हैं तो अच्छा दिखता है, अच्छा लगता है। तो ये देखिए स्वामी जी का जो पूरा वीडियो है वो भी चल रहा है और बगल में एक छोटा सा वीडियो भी चल रहा है साथ में, तो ये ऑप्शंस भी उसमें हैं। अब स्वामी जी जो है पापा जी गाड़ी में बैठ गए हैं, तो अब घर के लिए रवाना हो रहे हैं और घर पर आ गए, वो क्लिप आपने पहले देख ही लिए। तो हॉस्पिटल में ये वाला हॉस्पिटल है, तो बहुत दूर था, स्वामी जी घर से नौ बजे निकल गए थे और दिन में दो सवा दो बजे घर पर आए थे। और ये आ रहे हैं, ये फ़ोटो खींचा है, ये देखिए दो बजे घर पर आए हैं और फिर किसी का फ़ोन आ गया तो बात कर रहे हैं। ये टिफ़िन पैक था, तो फिर इसी टिफ़िन को खोल कर उन्होंने खाना खा लिया था। ये देखिए यहाँ पर घर पर ही खाना खा लिया उन्होंने। और आप समझ सकते हो कि नौ बजे गए और दो बजे आए तो कितना टाइम जो है वो बहुत सारी जांचें थी। आपके स्लिप भी है मेरे पास, मैं बताऊंगी। बहुत सारी जांचें हुई है पापा जी की और कई जांचें डबल डबल भी हुई है जो घर पर करवाई है। जो मेरा बॉडी का चेकअप होता है, मेरा रूटीन चेकअप हर महीने होता है, तो हर महीने में एक बार दो बार तो होता ही है, पूरा सारे चेकअप होते हैं मेरे। तो वही जो है घर पर ही भैया कर देते हैं, लेके चले जाते हैं सैंपल। तो उन्हीं भैया को बुलाया था, तो वो ही सैंपल लेकर पापा जी का चले गए थे। और कई जो है चेकअप स्वामी जी ने ना क्रॉस चेक करने के लिए शायद दोबारा करवाए हैं। तो ये देखिए यहाँ पर चिड़िया जो है खाना खा रही है। तो इस तरीके से दिन भर यहाँ पे चिड़िया रहती है और खाना खाते हैं ये। तो एक दिखाई दी मुझे, गेट खोलते ही भाग जाती हैं ये। तो गेट खोला तो नहीं भगी, तो खा रही थी, भूखी थी शायद, तो फिर मैंने क्लिप ले ही लिया। तो पापा जी के जो है आ, सारे चेकअप हो चुके हैं आ, और दोबारा भी जो है वो भी करवा लिए हैं, मैंने आपको बता ही दिया है। और अब स्वामी जी जो है जांचें लेने जाएंगे। यहाँ से बहुत दूर है, पंद्रह किलोमीटर दूर है हॉस्पिटल, तो इस वजह से नाम मुझे नहीं पता, मैं पूछ के बताऊंगी। पंद्रह किलोमीटर दूर जाना और पंद्रह किलोमीटर दूर आना, मतलब तीस किलोमीटर है, तो इस वजह से अब लेकर आएंगे वो जांचें।
और ये यहाँ पर फिर मैंने, ये मेरा खाना है, जब दो बजे वो लोग आ गए थे, मुझे तसल्ली हो गई हाँ भाई उन लोगों ने खाना खा लिया, क्योंकि आकर ही पापा जी ने खाना खाया था तो पापा जी का खाना मैंने छत पर भिजवा दिया था स्वामी जी के साथ। स्वामी जी देकर आए थे कि पापा जी ने बोला था कि मैं हाथ पैर धो रहा हूँ और शायद वो लेटरिन करने लग गए थे और तो थोड़ा टाइम लग गया, तो पहले स्वामी जी ने खाया, फिर बाद में लेकर गए थे वो। तो यहाँ फिर सबसे लास्ट में मैंने भी जो है खाना खा लिया। यहाँ पर राकेश भैया आए हैं, तो ये ये जो खड़े हैं ना सामने, ये राकेश भैया हैं। तो ये हमारे सैनिटरी का काम सारा उन्होंने करा है। और एक भैया और हैं तो वो मशीन ठीक कर रहे हैं, हमारी मशीन में पानी नहीं आ रहा है तो वो ठीक कर रहे हैं। और यहाँ पर शाम का टाइम है, ये नाश्ता दे रही हूँ मैं पापा जी को। तो बर्फ़ी है, केला है, गुलाब जामुन है और फ्रूटी है, नमकीन है, तो ये दे रही हूँ। तो पापा जी जो है नाश्ता कर लेंगे। और ये बेटा दे के आ रहा है, तो बेटा लेके चला गया था नाश्ता, और पापा जी का नाश्ता दिन का जो है बेटे ने दिया था। और यहाँ पर जो मैंने मशीन लगाई थी, कपड़े धोए थे, वही है। तो यहाँ पर मैंने कम से कम भी चार पांच राउंड कपड़ों के लगाए थे और सारे कपड़े मेरे धुल चुके हैं, लेकिन अभी पानी नहीं आ रहा है, मशीन ख़राब हो रही है, मतलब पानी है ही नहीं टैंक में, ऊपर चढ़ाते हैं और गायब। और ये देखिए यहाँ पर ये सारे मेरे नए नए गाउन हैं, ये सभी मैंने अमेजोन से ही ऑर्डर करके मंगवाए हैं और सभी रिजनेबल रेट में हैं। पहले मैं होजरी के गाउन पहना करती थी और जीटी से लेकर आ, आते थे स्वामी जी, गौरव टावर से दिलवाते थे, क्योंकि स्वामी जी को ये गाउन पसंद नहीं है, उनको जो है वो होजरी के गाउन ही पसंद है। तो वो मेरे पास अभी और बहुत सारे हैं, वो आते भी बहुत महंगे हैं गाइस, सात सौ आठ सौ से रेंज स्टार्ट होती है, जो ले जितना होते हैं। तो मैंने तो तीन साढ़े तीन हज़ार तक के पहने हैं और होजरी के ही पहने हैं पूरी ज़िंदगी अब तक। बस इस साल ही मैंने ये वाले कॉटन के गाउन अमेजोन से ऑर्डर करके मंगवाए हैं, क्योंकि छोटा वाला बेटे ने मेरे को अमेजोन से ऑर्डर करना सिखा दिया था, तो फिर आ, आ, फिर मैं ऑर्डर करने लग गई थी। तो ये अभी इस साल ही मैंने ऐसे गाउन पहने, लेकिन ये मुझे हल्के फुल्के और अच्छे लगे हैं। यहाँ शाम को मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या बनाऊँ क्या बनाऊँ क्या बनाऊँ, तो फिर मैंने यहाँ पर नमकीन की सब्जी बनाई है, ये देखिए। और पापा जी का आपने देख ही लिया था कि भिंडी और भिंडी की सब्जी और नमकीन ए, सॉरी फली थी और छाछ दही था, रोटी थी, मिर्ची थी सिकी हुई, गुलाब जामुन थे, यही दिया था। शायद मैं क्लिप नहीं ले पाई थी, वीडियो शूट नहीं कर पाई थी, क्योंकि उस टाइम में मेरा फ़ोन जो है ना उसकी बैटरी चली गई थी, तो इसको मैंने चाह उसमें चार्जर में लगा रखा था, तो मैं नहीं दे पाई थी। और स्वामी जी दे के आए थे उनको खाना, फिर स्वामी जी ने खाया था शायद, मुझे याद नहीं है क्योंकि ये दो तीन दिन पुराना वीडियो है। यहाँ पापा जी की थाली मैंने सर्व कर दी है। और ये नमकीन की सब्जी है ना, आ, मेरा भाई आ, बहुत अच्छी बनाता है और मेरे पापा भी बहुत अच्छी बनाते हैं। मेरे पापा की फेवरेट सब्जी है नमकीन की सब्जी।
और यहाँ पर मैंने फली की सब्ज़ी रख दी है और मिर्ची रख दी है और नमकीन की सब्ज़ी रख दी है, दूध रख दिया है और रोटी रख दी है और दे दी है। दोनों जनों ने खाना खा लिया है, अब बेटा खाएगा और मैं खाऊं।